Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो जैसा कि आप सभी को पता है, मैंने इसके पहले भी वीडियो बनाया था जिसमें बताया था कि जो स्टेट बार काउंसिल में advocate enrollment fees लिए जाते हैं, जो विभिन्न स्टेट हैं इंडिया के अंदर, तो उस रजिस्ट्रेशन फ़ीस को लेकर के विभिन्न सारे जो हाई कोर्ट्स हैं इंडिया के अंदर, उनमें जो है रिट दायर की गई थी और उस जो फ़ीस स्ट्रक्चर है उस, उसको चुनौती दी गई थी कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा जो है enrollment fees ली जा रही है। चूँकि advocate एक्ट में सात सौ पचास रुपये का, का जो है प्रावधान है, तो बहुत सारे जो हाई कोर्ट्स हैं देश के अंदर उसमें जो है इससे संबंधित मामले चल रहे थे। उसके बाद से बीसीआई के अनुरोध पे उन सभी जो रिट याचिकाएँ थी उनको जो है supreme court ने अपने पास ले लिया कि हम जो है उस रिट याचिका पर सुनवाई करेंगे और उस पर निर्णय देंगे। तो वो सारे मामले जो है supreme court में ट्रांसफ़र हो गए। तो अब उसी मामले पर जो है supreme court में बहुत जल्द जो है इस पर फैसला आने वाला है। चूँकि supreme court ने सोमवार को यानी 18 मार्च को राज्य बार काउंसिल द्वारा दिए जाने वाले नामांकन शुल्क को चुनौती देने की मांग करने वाले याचिकाकर्ताओं को सूचित किया कि वह होली के छुट्टियों के बाद इस मुद्दे पर विचार करेगा और इस पर फैसला देगा। Chief justice of India D Y Chandrachud, justice J B Pardiwala और जस्टिस मनोज मिश्रा की अगुवाई अगुवाई वाली पीठ और वर्तमान मामले के साथ साथ इसी तरह की अन्य याचिकाओं पर विचार कर रही थी। उसके बाद से पीठ ने कहा कि जो है वो होली के बाद से इस पर फैसला देगा। अलग अलग जो याचिकाएँ थी वो विभिन्न जो स्टेट बार काउंसिल्स हैं उनके अगेंस्ट जो है विभिन्न हाई कोर्ट में फ़ाइल की गई थी, जिनको जो है हाई कोर्ट supreme court अपने पास जो है ट्रांसफ़र कर लिया था और उन स्टेट बार काउंसिल में जो है जो enrollment fees ली जा रही थी उसको चुनौती दी गई थी। याचिकाकर्ताओं की ओर से पेश सीनियर advocate आर बसंत ने कहा कि मुख्य मुद्दा इस सवाल तक सीमित है कि क्या बार काउंसिल अधिवक्ता अधिनियम 1961 की धारा चौबीस वन एफ के आलोक में निर्धारित सीमा से अधिक फीस वसूलती है। उसी पर ध्यान देते हुए पीठ ने टिप्पणी की कि हम एक संक्षिप्त निर्णय देंगे, हम इसे होली के तुरंत बाद रखेंगे। सीनियर वकील ने बार काउंसिल द्वारा विभिन्न राज्यों में अत्यधिक फीस वसूलने की निरंतर स्थिति को दोहराया। उन्होंने कहा कि केरल में यह पंद्रह हज़ार रुपये है, उड़ीसा में मुझे बताया गया है कि यह बयालीस हज़ार रुपये है। barcouncilofindia की ओर से पेश सीनियर advocate आर बाल बाला सुब्रमण्यम ने पीठ को सूचित किया कि अदालत ने पहले हाईकोर्ट में याचिकाओं के हस्तांतरण के लिए बीसीआई द्वारा जो ट्रांसफ़र याचिका दायर की गई थी उसको अनुमति दी थी। advocate एक्ट 1961 की जो सेक्शन 24 वन एफ है, इसके बारे में भी उन्होंने जो है कोर्ट को बताया। पिछले अवसर पे पीठ ने advocate एक्ट के तहत निर्दिष्ट राशि से अधिक enrollment fees वसूलने के लिए बार काउंसिल से सवाल किया था, आप सभी को पता भी होगा।
पीठ ने कहा कि विभिन्न राज्यों में enrollment fees एक समान नहीं है। उदाहरण के लिए उड़ीसा में यह बयालीस हज़ार सौ रुपये है, गुजरात में यह पच्चीस हज़ार रुपये है, उत्तराखंड में यह तेईस हज़ार छः सौ पचास रुपये है, झारखंड में यह इक्कीस हज़ार चार सौ साठ रुपये है, केरल में यह बीस हज़ार रुपये है। पिछले साल supreme court ने enrollment fees को चुनौती देने वाली विभिन्न जो हाई कोर्ट है उनमें दायर याचिकाओं को अपने पास ट्रांसफ़र कर लिया था, जैसा कि मैं आपको ऑलरेडी पहले भी बताया था। और इसी तरह से आपको जैसे रिसेंटली मैंने आपको बताया कि 2 फरवरी को उत्तर प्रदेश राज्य बार काउंसिल द्वारा लिए गए enrollment fees को चुनौती देने वाले लॉ ग्रेजुएट द्वारा दायर रिट याचिका पर नोटिस जारी किया था। तो चूँकि अभी रिसेंटली मैंने आपको ये भी बताया था कि यूपी बार काउंसिल में जो enrollment fees ली जाती है उस फीस स्ट्रक्चर को भी supreme court में चुनौती दी गई थी एक लाख ग्रेजुएट द्वारा। तो उन सभी याचिकाओं को जो है, सारे याचिकाओं को एक साथ कनेक्ट करते हुए अब जो है इस पर जो है होली बाद जो है सुनवाई हो सकती है, कोई जजमेंट आ सकता है इस पर। supreme court के जो हमारे जो भारत के चीफ जस्टिस हैं उन्होंने इस पर स्पष्ट तौर पर कह दिया है कि हम इसे जो है होली के बाद से देखेंगे और उस पर अपना निर्णय देंगे। तो होली के बाद से हो सकता है जो enrollment fees को लेकर के जो तमाम तरह की धारणाएँ चल रही हैं कि कहीं चालीस हज़ार रुपये है, कहीं बीस हज़ार रुपये है, कहीं तीस हज़ार रुपये, इस वजह से बहुत सारे ऐसे जो स्टूडेंट होते हैं, जो स्कॉलर होते हैं, वो अपना enrollment advocate के रूप में नहीं करा पाते हैं। तो बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, क्योंकि हर एक की इकोनॉमी की स्थिति एक तरह नहीं होती है, आप सभी जानते होंगे। तो इसलिए कहीं ना कहीं इस तरह की जो फीस स्ट्रक्चर है, मनमाना एक तरह से कह सकते हैं, कहीं बयालीस हज़ार रुपये है, कहीं बीस हज़ार रुपये है। तो इसको मेरे मानने में अगर ये फीस स्ट्रक्चर एक समान हो जाए, देश के अंदर जितने भी स्टेट हैं, जितने भी स्टेट बार काउंसिल हैं, सब में एक समान फीस स्ट्रक्चर होनी चाहिए। और फीस स्ट्रक्चर इस तरह इस तरीके की होनी चाहिए कि सभी लोग उसको बेयर कर सकें। गरीब से गरीब बच्चा उसमें अगर advocate के रूप में अपना इनरोलमेंट कराना चाहता है वो करा ले, और अमीर तो करा ही लेंगे, आप सभी जानते हैं। तो हमें समाज में आखिरी पायदान पे जो खड़े लोग हैं उनके पक्ष में, उनके हित में सोचते हुए ऐसा कोई जो है जो फीस स्ट्रक्चर है उसको लागू करना चाहिए, ताकि वो भी अपना जो enrollment है वो करा सकें। पैसे के कारण वो अपनी जो एडवोकेसी का जो उनका जो शौक़ है उसको वो जो है अगर नहीं पूरा कर पा रहे हैं तो कहीं ना कहीं उनके साथ ये अन्याय एक तरह का होगा। तो जो भी स्टेट बार काउंसिल हैं, हो सकता है supreme court अपने निर्णय में सभी स्टेट बार काउंसिल के संबंध में एक समान फीस स्ट्रक्चर लागू करने का एक जो है फैसला सुना दे। तो अब होली के बाद से इस पर जो है सीजीआई सुनवाई करेंगे, उन्होंने स्पष्ट तौर पे कह दिया है। और हो सकता है होली के बाद से इस पर कोई महत्वपूर्ण और बड़ा जजमेंट आ सकता है, क्योंकि फीस स्ट्रक्चर को लेकर के तमाम और लंबे समय से इस पर बहस हो रही है। बहुत सारे लोग इस पे जो है इस पर बहुत सारी रिट पेंडिंग है, आप जानते भी होंगे, और इस पर तरह तरह के सवाल काफ़ी लंबे समय से उठाए जाते रहे हैं। तो हो सकता है कि होली के बाद से इस पर सुनवाई हो और इस पर कोई एक अच्छा निर्णय आ जाए, जजमेंट आ जाए, और सभी स्टेट बार काउंसिल के लिए एक जो है सेम स्ट्रक्चर कहा जाए, एक समान फ़ीस जो है लागू कर दिया जाए, ताकि जो भी लोग हैं, जो भी स्टूडेंट हैं, जो भी इनरोलमेंट कराना चाहते हैं advocate के रूप में, वो पैसे की कमी की वजह से या यूँ कहें कि अधिक, अत्यधिक फ़ीस की वजह से इनरोलमेंट ना करा पाएँ, ऐसी सिचुएशन ना पैदा हो। तो उम्मीद रखिए, धैर्य रखिए, जिस तरीके से आपने इतने समय तक उम्मीद रखा, धैर्य रखा, इंतराज, इंतज़ार करिए, हो सकता है होली के बाद से इस पर जो है बहस हो और इस पर जजमेंट आ जाए, चूँकि सीजीआई और दो अन्य जजों की पीठ ने इस फैसले पर जो है, इस मसले पर अपना विचार स्पष्ट कर दिया है। तो बहुत जल्दी इस पर फैसला आ सकता है और उम्मीद रखिए कि फ़ैसला आप सभी जो आम स्टूडेंट हैं, जो आम advocate हैं, जो इनरोलमेंट कराना चाहते हैं, उनके पक्ष में आए। सभी लोग जो है इसके लिए जो है आ, कोशिश करें और उम्मीद है कि जब भी इस पर फैसला आएगा आप सभी के हित में ही आएगा। काफ़ी लंबे समय से चूँकि आप जानते हैं इस पर जो है फ़ैसला जो है अटका हुआ है, काफ़ी लंबे समय से मामला supreme court में पेंडिंग है। पहले स्टेट बार काउंसिल में आप जानते हैं कि स्टेट बाहर स्टेट के हाई कोर्ट में इसको लेकर के याचिका पड़ी थी। काफ़ी लंबे समय तक वो याचिका वहाँ पेंडिंग रही, उस पर कहीं सुनवाई होती थी, कहीं नहीं होती थी। फिर बीसीआई ने एक ट्रांसफ़र एप्लीकेशन मूव किया, supreme court ने उसको अलाउ करते हुए सारे केसेस को जितने भी हाई कोर्ट में इससे रिलेटेड मैटर थे फीस स्ट्रक्चर से उसको अपने पास ले लिया और हाई कोर्ट supreme court में काफ़ी समय से ये मामला भी पेंडिंग है। तो बहुत जल्दी इस पर निर्णय आने वाला है, आप लोग परेशान ना होइए। और जैसे ही इस संबंध में कोई सूचना आती है, कोई जजमेंट आता है, कोई फैसला आता है, तो कोशिश करूँगा कि आपको इस चैनल के माध्यम से इन्फॉर्म कर सकूँ। तो चैनल पे जुड़े रहिए और साथ ही साथ अगर आपके कोई प्रश्न है तो उसको लिख सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।